जय हिंद दोस्तों, इकोनॉमिक्स क्लास में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे पूर्ति की मात्रा में परिवर्तन तथा पूर्ति में परिवर्तन। अब यदि हम दोनों सेंटेंस पर गौर करें तो हमें ये समझ में आता है कि दोनों का अर्थ एक ही है, लेकिन यदि हम परिभाषित करेंगे इन्हें तब हमें समझ में आएगा कि ये दोनों एक दूसरे से किस प्रकार से अलग हैं। चलिए समझते हैं। पहले हम पूर्ति की मात्रा में परिवर्तन को समझेंगे, उसके बाद पूर्ति में परिवर्तन समझेंगे। तो दोनों लगभग समान हैं। यदि हम एक साथ बोल देंगे तो हमें ये अंतर करने में कठिनाई होगी कि पूछा क्या जा रहा है। तो चलिए समझते हैं। पूर्ति की मात्रा में परिवर्तन जो होता है, यानी सबसे पहले हम बात करें परिवर्तन की, तो हम ये समझ लें कि परिवर्तन हो रहा है किसमें, पूर्ति में। या तो पूर्ति में कमी हो रही है या फिर पूर्ति में वृद्धि हो रही है। उसी को आज हम परिभाषित करने वाले हैं। अब उसके लिए दो कारण मुख्य होते हैं। एक हमने पढ़ा हुआ है वस्तु की कीमत और दूसरा पूर्ति को प्रभावित करने वाले तत्व। दोनों चीज़ें हमने समझी हुई हैं। वस्तु की कीमत भी पूर्ति को प्रभावित करती है, तो जब पूर्ति में परिवर्तन केवल वस्तु की कीमत में परिवर्तन के कारण होता है तो उसे हम पढ़ते हैं पूर्ति की मात्रा में परिवर्तन। और जब वस्तु की कीमत स्थिर रहे और अन्य कारकों में परिवर्तन हो, अन्य कारक मतलब कि पूर्ति को प्रभावित करने वाले घटक या पूर्ति को प्रभावित करने वाले कारक, जैसे कि हमने पढ़ा हुआ है वस्तु की कीमत, साधनों की कीमत, सरकार के कर, उपभोक्ता के उद्देश्य, ये सभी क्या हैं, पूर्ति को प्रभावित करते हैं। इनमें कोई परिवर्तन होता है तो इनमें परिवर्तन के परिणाम स्वरूप पूर्ति की मात्रा में जो कमी या वृद्धि होती है उसे हम पढ़ते हैं पूर्ति में परिवर्तन। ये दोनों कॉन्सेप्ट याद रखना। अब एक एक करके हम समझ लेते हैं और अच्छे से हमें क्लियर हो जाएंगे। इसमें क्या ध्यान रखना है हमें, वस्तु की कीमत में परिवर्तन को। देखिए, अन्य बातों के यथा स्थिर रहने पर, अन्य बातें मतलब कि जो कि हमने समझ लिए हैं कारक, पिछली क्लास में हम कारकों को समझ चुके हैं जो पूर्ति को प्रभावित करते हैं, उन कारकों में कोई परिवर्तन नहीं करना है, परिवर्तन केवल कीमत में करना है। क्या लिखा है, अन्य बातों के यथा स्थिर रहने पर तथा केवल वस्तु की कीमत में परिवर्तन होता है तो पूर्ति की मात्रा में जो परिवर्तन होगा उसे हम पूर्ति की मात्रा में परिवर्तन कहेंगे। अब इसे हम दो प्रकार से ज्ञात करते हैं, या ये कहें कि दो प्रकार से समझ सकते हैं। एक तो पूर्ति में विस्तार और दूसरा पूर्ति में संकुचन। अब दोनों चीजें अलग हैं। विस्तार का मतलब वृद्धि और संकुचन का मतलब यहाँ पर होता है कमी। जब वस्तु की कीमत में वृद्धि होगी तो वृद्धि के परिणाम स्वरूप पूर्ति में भी वृद्धि होगी, क्योंकि पूर्ति का कॉन्सेप्ट क्या समझा है हमने, जैसे जैसे वस्तु की कीमत बढ़ेगी वैसे वैसे ही पूर्ति भी उसकी बढ़ेगी, ये कॉन्सेप्ट है। तो यदि वस्तु की कीमत में वृद्धि होगी तो पूर्ति में वृद्धि होगी, पूर्ति में वृद्धि होगी तो उस चीज को हम बोलेंगे पूर्ति में विस्तार। और यदि वस्तु की कीमत में कमी होगी तो उपभोक्ता को हानि होगी, उस स्थिति में वह पूर्ति में भी कमी करेगा, तो पूर्ति में जो कमी होगी उसको बोलेंगे हम पूर्ति में संकुचन। दोनों बातें क्लियर हो गई हैं। अब इसे हम ग्राफ के द्वारा समझ लें, इन कारणों पर हम बाद में चर्चा करेंगे। चलिए, पूर्ति का ग्राफ किस प्रकार से बनता है, ऐसा बनता है। ये सीधा सा ग्राफ हम बनाते हैं, इसे यदि सीधी लाइन भी बनाएंगे तो भी हमारा गलत नहीं होगा और इस प्रकार से बनाएंगे तो भी गलत नहीं होगा। अब नीचे हमने पूर्ति की मात्रा को प्रदर्शित किया है और वाई एक्सिस पर हमने वस्तु की कीमत को प्रदर्शित किया है। अब हम उदाहरण के तौर पर ये मान लेते हैं कि यहाँ पर वर्तमान कीमत है। वर्तमान कीमत हम ये P मान लेते हैं कि कोई कीमत है अभी किसी वस्तु की जो बा-, जिस बा-, जिस कीमत पर की बाजार में वस्तु बिक रही है, तो इस कीमत पर M1 की जो मात्रा है, या M केवल कर लेते हैं, M मात्रा जो है क्या बिक्री के लिए उपलब्ध है, या फिर ये कहें कि M मात्रा की पूर्ति बाजार में की जा रही है। अब हमें दोनों चीजें यहाँ समझ लेनी है। दोनों चीजें क्या-क्या, एक तो पूर्ति में विस्तार और दूसरा पूर्ति में संकुचन। अब पूर्ति में विस्तार हम किस प्रकार से समझेंगे, पहले इसकी परिभाषा देंगे। परिभाषा किस प्रकार से देना है कि अन्य बातों के यथा स्थिर रहने पर वस्तु की कीमत में वृद्धि के परिणाम स्वरूप वस्तु की पूर्ति में जो वृद्धि होगी उसे हम पूर्ति में विस्तार कहेंगे। इसके बाद ग्राफ पर किस प्रकार से समझेंगे, जैसे कि ये मान लीजिए वर्तमान कीमत है। अब हमने क्या समझा है, वस्तु की कीमत में वृद्धि। कीमत में वृद्धि मतलब कि ऊपर की तरफ जाएगा, ऊपर की तरफ जा रहा है मतलब कि कीमत बढ़ रही है। अब मान लीजिए यहाँ पर कीमत P1 हो जाती है, P1 होने से वस्तु की जो पूर्ति है वह भी बढ़ जाएगी, तो ग्राफ कहाँ बनेगा, फिर ऊपर बनेगा। तो मान लीजिए कीमत बढ़ने के साथ साथ पूर्ति भी बढ़ गई है M1 पर, तो ये यहाँ पर पूर्ति में वृद्धि हुई है और ये यहाँ पर कीमत में वृद्धि हुई है। अब ग्राफ कहाँ पर पहुंच जाएगा, यहाँ पर। ये मान लीजिए N, ये N था, ये N1 हो गया। चलन होगा एक ही ग्राफ पे, ग्राफ दूसरा नहीं बनेगा। यानी जो वक्र बन रहा है पूर्ति वक्र, अपने ही वक्र पर क्या होगा, ऊपर की तरफ बढ़ जाएगा, मतलब कि मात्रा यहाँ पर क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। अब ये जो बढ़ी हुई मात्रा है इसको क्या बोलते हैं, पूर्ति में विस्तार। ये हमें समझना है। ये क्या हो गया, पूर्ति में विस्तार हो गया। अब दूसरी स्थिति क्या है, पूर्ति में संकुचन। पूर्ति में संकुचन जब हमें दिखाना है तो सबसे पहले उसकी परिभाषा देंगे। परिभाषा जिस प्रकार से हमने पूर्ति में विस्तार की दी है उसी प्रकार से पूर्ति में संकुचन की भी देंगे, लेकिन थोड़ी अलग होगी। अलग किस प्रकार से, अन्य बातों के समान रहने पर जब किसी वस्तु की कीमत में कमी होती है और कमी के परिणाम स्वरूप वस्तु की पूर्ति में जो कमी होगी उसे हम पूर्ति में संकुचन कहेंगे। इतना लिख दिया, ये परिभाषा कंप्लीट। अब इसके बाद ग्राफ पर देखिए क्या करना है, कमी करना है। अब ये कीमत हमारी वर्तमान है, मान लेते हैं इसमें कमी हो जाती है और कीमत में कमी होगी तो ये कहाँ पर आएगा, नीचे की तरफ। ये मान लीजिए पी टू हो जाता है। कीमत गिरेगी तो वस्तु की पूर्ति भी कम होगी। कॉन्सेप्ट क्या है पूर्ति का, कीमत बढ़ेगी तो पूर्ति बढ़ेगी, कीमत गिरेगी तो पूर्ति भी गिरेगी। अब यहाँ पर कीमत जैसे यहाँ आ जाती है तो फिर पूर्ति भी खिसक के कहाँ आ जाएगी, यहाँ एम टू पर आ जाएगी। ये पी टू से एम टू की फिर हमारा सप्लाई वक्र हो जाएगा। अब ये जो कमी हुई है, ये कमी इस तरफ हुई है और ये जो वृद्धि हुई थी ये किस तरफ हुई थी, इस तरफ। जब ऊपर की तरफ गया था तो पूर्ति में विस्तार हुआ था, नीचे की तरफ आया है ग्राफ खिसक के तो पूर्ति में क्या हो रहा है, एक सिकुड़न हो रही है। सिकुड़न मतलब कि संकुचन, तो इसको क्या बोलते हैं, पूर्ति में संकुचन। अब ये जो स्थिति है जहां पर पूर्ति भी कम हो रही है और कीमत भी कम हो रही है, इसको बोलेंगे हम पूर्ति में संकुचन। क्या बोलेंगे, पूर्ति में संकुचन। ये दोनों चीजें हमें ध्यान रखना है। ये हो गया। अब देखिए इसके मुख्य कारण क्या है, कीमत में कमी या वृद्धि के कारण। तो वस्तु की कीमत में कमी या वृद्धि होगी तो उसी के परिणाम स्वरूप पूर्ति में जब वृद्धि होगी तो उसे पूर्ति में विस्तार कहेंगे और पूर्ति में कमी होगी तो उसे पूर्ति में संकुचन कहेंगे। इसमें इसमें एक चीज और ध्यान रखना है हमें, क्या चीज, जब पूर्ति में परिवर्तन उसकी कीमत में परिवर्तन के कारण होगा उस समय जो विक्रेता की पूर्ति तालिका है और पूर्ति वक्र है वह परिवर्तित नहीं होंगे। जिस प्रकार से हमने समझा है वह उसी प्रकार से बनेंगे, मतलब कि लगभग सेम ही पूर्ति वक्र और पूर्ति तालिका रहेगी। जो हमने पहले वक्र समझ लिया है वही वक्र यहाँ बना है, इसमें कोई परिवर्तन नहीं हुआ। अब समझते हैं हम पूर्ति की या पूर्ति में परिवर्तन। अब ये परिवर्तन किस कारण से होता है, इसमें कीमत स्थिर रहती है और जो अन्य कारक होते हैं, अन्य कारक जैसे कि वस्तु की कीमत, ये तो हमने समझ लिया। अन्य कारकों कारकों में उत्पादन के साधनों की कीमतें, सरकार के कर, उत्पादक के उद्देश्य, ये सब क्या है, अन्य कारक हैं जो पूर्ति को प्रभावित करते हैं। अब इसमें क्या समझना है, कीमत में परिवर्तन नहीं करना है, कारकों में परिवर्तन करना है। कारक में परिवर्तन होगा तो फिर पूर्ति में भी परिवर्तन होगा। ये किस प्रकार से, मान लीजिए ये अभी क्या है, कीमत क्या है, स्थिर है, कीमत में कोई परिवर्तन नहीं करना है, तो हमारा जो पूर्ति हो रही है वो यहाँ पर हो रही है। ये क्यू मात्रा मान लेते हैं हम और ये पी कीमत चल रही है। अब कीमत तो स्थिर रखना है, कीमत में कोई परिवर्तन नहीं करना। अब मान के चलें जो ग्राफ है हमारा वह दाईं तरफ खिसक जाता है। ये कहां पर खिसक जाएगा? दाईं तरफ खिसक जाता है, और ये हो जाएगा एस वन और ये एस टू। मतलब कि जो मुख्य ग्राफ है, मुख्य वक्र है, वो कौन सा है? एस एस। और जो खिसकने के बाद, मतलब कि पूर्ति में यहाँ पर क्या हुई है? वृद्धि हुई है। वृद्धि हुई है तो किस तरफ खिसकेगा? दाएं तरफ। देखिए वृद्धि कैसे हुई है, जैसे यहां से हम इसको मिलाएंगे तो ये हो जाएगा क्यू टू। पहले उसी कीमत पर क्यू की मात्रा की पूर्ति की जा रही थी, लेकिन अब इसी कीमत पर क्यू टू मात्रा की पूर्ति की जा रही है। अब ये जो वृद्धि हुई है इतनी, ये क्या कहलाएगी? पूर्ति में वृद्धि। क्या होगा ये? पूर्ति में वृद्धि। अब इसकी परिभाषा हमें कैसे देनी है? वस्तु की कीमत स्थिर रहने पर अन्य कारक में परिवर्तन के परिणाम स्वरूप जब पूर्ति की मात्रा में परिवर्तन होता है तो जो वक्र है वह दाईं तरफ खिसक जाता है, उसे पूर्ति में वृद्धि कहते हैं। इतना लिखेंगे और ये ग्राफ बना देंगे। इसी प्रकार से आप क्या समझेंगे? पूर्ति में कमी। इसको भी हम दो प्रकार से समझ, समझ रहे हैं। जैसे इसमें हमने पूर्ति में विस्तार और पूर्ति में संकुचन समझ लिया, इसमें अब हम पूर्ति में वृद्धि और पूर्ति में कमी को समझेंगे। अब ये पूर्ति में वृद्धि समझ ली, अब कमी देखिए, कमी किस प्रकार से होगी। कीमत हमें स्थिर रखनी है तो एक्स एक्सिस के पैरेलल आप क्या खींच दीजिए, एक सीधी लाइन खींच दीजिए। ये तो किसको प्रेजेंट कर देगी? हमारी कीमत को। ये पी जो प्रेजेंट कर रहा है ये कीमत को प्रेजेंट कर रहा है। इसके बाद अब जैसे इस कीमत पर अभी पूर्ति क्या हो रही थी, यहां पर मान लीजिए एम हो रही थी। अब क्या करना है, कीमत में कोई परिवर्तन ना हो, किसी अन्य कारक में परिवर्तन होने के कारण, अन्य कारक जैसे कर नीति हो, साधनों की कीमतें हो, इनमें परिवर्तन होगा तो जो पूर्ति है वह है इस प्रकार से यहाँ पर वक्र आ जाता है और जो पूर्ति होगी वो इस पॉइंट पर आ जाती है। मान लीजिए एम वन हो गया। अब पूर्ति क्या हो गई है, यहाँ पर कम हो गई है, तो जो पूर्ति वक्र है ये यहाँ से किस ओर आ गया है, बाईं ओर आ गया है। ये हो जाएगा एस वन, इसको भी एस वन कर देते हैं। मतलब मूल वक्र है हमारा एस एस और जो नया वक्र खिसक के बना हुआ है, पूर्ति में कमी के परिणाम स्वरूप बना है, ये क्या हो गया एस वन एस वन। अब यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर क्या हो रही है, पूर्ति में कमी हो रही है। पहले जैसे यहाँ देखिए ओ एम की मात्रा की पूर्ति की जा रही थी बाजार में, लेकिन किसी अन्य कारक में कोई कारक है, या तो कर नीति में परिवर्तन हो गया जिसमें टैक्स बढ़ गए हों तो सर, जो उत्पादक है उस पर भार पड़ने लगा है तो उसने पूर्ति कम कर दी, या फिर उत्पादन के साधनों में वृद्धि हो गई है जिससे उसकी लागतें बढ़ गई हैं तो उसने पूर्ति कम कर दी। कुछ भी कारण हो सकता है, उस कारण से उसने पूर्ति क्या कर दी है, कम कर दी है। पहले ओ एम कर रहा था, अब ओ एम वन करने लगा है। तो जो पूर्ति में कमी हुई है इसको क्या बोलते हैं, पूर्ति में कमी।
इसकी परिभाषा भी हमें सेम ही देनी है। वस्तु की कीमत स्थिर रहे और किसी अन्य कारक में परिवर्तन के परिणाम स्वरूप जब पूर्ति में कमी होती है तो कमी के परिणाम स्वरूप जो पूर्ति वक्र होता है वह बाईं ओर खिसक जाता है। बाईं ओर खिसकने को हम क्या बोलते हैं? पूर्ति में कमी कहते हैं। ये चारों की परिभाषा है, मतलब कि चारों का कॉन्सेप्ट है। कॉन्सेप्ट क्या ध्यान रखना है? केवल पूर्ति की मात्रा में परिवर्तन, ये किस में परिवर्तन के कारण होगा? वस्तु की कीमत में। और पूर्ति में परिवर्तन ये किस में परिवर्तन के कारण होगा? अन्य कारकों में परिवर्तन के कारण। ठीक है, अब परीक्षा में ये नहीं पूछा जाता है, बहुत कम है कि पूर्ति में, पूर्ति की मात्रा में परिवर्तन और पूर्ति में परिवर्तन ये पूछा जाए। पूछा जाता है कि पूर्ति की मात्रा में परिवर्तन और पूर्ति में परिवर्तन में अंतर लिखिए। तो अंतर हमें किस प्रकार से लिखना है? देखिए, जिस प्रकार से हमने समझा है, हम क्या करते हैं जब भी अंतर करते हैं तो इस प्रकार से टेबल बनाते हैं। अब टेबल में हमें क्या करना है, एक में करना है आधार और एक में कर लेंगे हम पूर्ति की मात्रा में परिवर्तन और दूसरे में पूर्ति में परिवर्तन। अब दोनों को देखिए, आधार क्या लिखेंगे, पहले आधार में हम कर देंगे अर्थ, अर्थ कर देंगे तो पूर्ति की मात्रा में परिवर्तन किस कारण से होता है? अन्य बातों के यथा स्थिर रहने पर तथा वस्तु की कीमत में परिवर्तन के परिणाम स्वरूप जो कीमत में कमी या वृद्धि होती है उसे हम पूर्ति की मात्रा में परिवर्तन कहते हैं। और पूर्ति में परिवर्तन कीमत के स्थिर रहने पर पूर्ति को निर्धारित करने वाले अन्य किसी कारक में परिवर्तन के परिणाम स्वरूप पूर्ति की मात्रा में जो परिवर्तन होता है उसे पूर्ति में परिवर्तन कहते हैं। ये इसका अर्थ हो गया। इसके बाद हम क्या करेंगे, दोनों का ग्राफ बनाएंगे। तो दूसरा हमारा आधार क्या हो जाएगा, वक्र। दोनों का क्या विवरण देंगे कि जब हम कीमत में परिवर्तन के स्वरूप ज्ञात करते हैं तो इसको दो तरीके से ज्ञात किया जाता है, एक तो पूर्ति में विस्तार और दूसरा पूर्ति में संकुचन। अब पूर्ति में जो संकुचन होता है या विस्तार होता है वह कीमत में वृद्धि होगी तो विस्तार होगा और कीमत में कमी होगी तो संकुचन होगा। ग्राफ पर दिखा देंगे कि कहाँ पर पूर्ति में विस्तार हो रहा है, कहाँ पर पूर्ति में संकुचन हो रहा है। उसके बाद दूसरे का क्या लिखना है हमें, अन्य कारकों में कमी या वृद्धि के परिणाम स्वरूप जब पूर्ति में वृद्धि होगी और पूर्ति में वृद्धि के परिणाम स्वरूप जो ग्राफ है, वक्र है, वह दाईं ओर खिसकेगा तो पूर्ति में वृद्धि को प्रदर्शित करेगा और यदि बाईं ओर खिसकेगा तो पूर्ति में कमी को प्रदर्शित करेगा। ये लिख दिया हमने तो हमारा उत्तर है वह एक अच्छा आंसर बन जाएगा। इसके बाद एक और हम आधार इसमें जोड़ सकते हैं कारण का। अब कारण क्या लिखेंगे, कारण में देखिए इसमें जो परिवर्तन होता है वस्तु की कीमत में कमी या वृद्धि के कारण होता है और इसमें जो परिवर्तन होता है अन्य कारकों में परिवर्तन के कारण होता है। तीसरा आधार ये हो गया। इसके बाद पूर्ति तालिका और पूर्ति वक्र की स्थिति, इसको भी हम क्या मान सकते हैं, पूर्ति तालिका और वक्र की स्थिति। ये यदि हम एक और अंतर जोड़ लेंगे तो हमारा आंसर और अच्छा हो जाएगा। इसमें क्या लिख सकते हैं, विक्रेता की जो पूर्ति की मात्रा में परिवर्तन होता है इस स्थिति में, मतलब कहाँ पर, जहाँ पर कीमत में परिवर्तन होता है, उस स्थिति में विक्रेता की पूर्ति तालिका एवं पूर्ति वक्र परिवर्तित नहीं होते हैं। जैसा कि मांग पूर्ति की अवधारणा का वक्र बनता है वैसा ही वक्र इसका निकल के आएगा। लेकिन यहाँ पर यदि हम देखेंगे तो जो पूर्ति तालिका है और पूर्ति वक्र क्या हो जाएंगे, परिवर्तित हो जाएंगे, दोनों परिवर्तित होंगे। देखिए यहाँ पर जो ग्राफ बना है वो दो वक्रों को प्रदर्शित कर रहा है, लेकिन यहाँ पर जो ग्राफ है वह एक ही वक्र पर प्रदर्शित हो रहा है। मतलब पूर्ति में विस्तार और पूर्ति में जो संकुचन होता है वह एक ही वक्र पर संचरण होता है, जबकि पूर्ति में कमी या जो वृद्धि होती है वह अलग-अलग वक्रों के द्वारा प्रदर्शित की जाती है। तो ये चार अंतर के आधार करके हम पूर्ति की मात्रा में परिवर्तन और पूर्ति में परिवर्तन में अंतर कर सकते हैं। इतना समझ में आ गया? तो आज के लिए इतना काफ़ी है। यदि कहीं डाउट है तो कमेंट करके बताइए, एक बार फिर से चर्चा कर लेंगे। तो अगली क्लास में मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।